बात हो जनता की या मौसम हो चुनाव का, मुद्दा हो देश का या दुश्मन पर प्रहार का, हर खबर की होगी मुकम्मल पड़ताल, मांगेंगे सबसे जवाब, उठाएंगे हर सवाल, खबर के हर पहलू पर बजेगा नगाड़ा, क्योंकि यह है जनता का अखाड़ा। नमस्कार, मैं हूं आनंद नरसिम्हन। अखाड़ा में बात आज उस खबर की जिसकी चर्चा देश के हर घर में हो रही है। पूरा देश आज chief of defence staff Bipin Rawat समेत हेलीकॉप्टर हादसे में जान गंवाने वाले शहीदों को अंतिम सलाम कर रहा है। Tamil Nadu में बुधवार को हुए हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हुए सीडीएस जनरल bipin rawat और उनकी पत्नी मधुलिका रावत जी का आज अंतिम संस्कार किया जाएगा। उनका पार्थिव शरीर दिल्ली में कामराज मार्ग पर मौजूद उनके आवास पर अंतिम दर्शन के लिए रखा गया है। सुबह सुबह गृह मंत्री अमित शाह ने जनरल bipin rawat और उनकी पत्नी को श्रद्धांजलि दी और उनके परिवार के लोगों से मुलाकात की। एनएसए अजीत डोभाल CDS Bipin Rawat को अंतिम विदाई देने के लिए पहुंचे। इसके बाद नेताओं के आने का सिलसिला शुरू हो गया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी सीडीएस जनरल bipin rawat को श्रद्धांजलि देने पहुंचे। अब से कुछ देर पहले दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल और डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने भी श्रद्धांजलि दी। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी सीडीएस जनरल bipin rawat को आखिरी विदाई दी। डेढ़ बजे तक सेना से जुड़े लोग जनरल bipin rawat और उनकी पत्नी मधुलिका रावत जी को श्रद्धांजलि दे सकेंगे। इसके बाद उनके कामराज मार्ग से बराड स्क्वायर, brar square शमशान घाट तक अंतिम यात्रा निकाली जाएगी। दिल्ली पुलिस के दिल्ली पुलिस के मुताबिक कामराज मार्ग से होते हुए तीन मूर्ति, ग्यारह मूर्ति, फिर धौलकुआं होते हुए सीडीएस जनरल bipin rawat की अंतिम यात्रा brar square तक पहुंचेगी, जहां उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। कुल मिला के 800 सर्विस पर्सनल हैं जो कि इस मिलिट्री फ्यूनरल का भाग में भाग लेंगे और सीडीएस जनरल bipin rawat को 17 गन सैल्यूट, 17 गन सैल्यूट की सलामी भी दी जाएगी, जो कि प्रोटोकॉल के तहत है। और उसके बाद लास्ट पोस्ट और राउज ट्राई सर्विसेज के जो ब्यूगलर्स हैं वो इसको बजाएंगे और उसके बाद उनकी चिता को अग्नि दी जाएगी। कुल मिला के 99 रैंक्स हैं सेना से, नेवी से और एयरफोर्स से, और 33 मेंबर हैं ट्राई सर्विसेज बैंड के जो कि फ्रंट एस्कॉर्ट का हिस्सा होंगे, जबकि 99 सारे रैंक्स में से उन निन्यानवे लोग जो हैं वो ट्राई, और वो भी तीनों सर्विसेज से, यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स से, और ये रियर एस्कॉर्ट की भूमिका निभाएंगे। तो पूरे शान और शिद्दत से उनकी विदाई होगी और सेना के तीनों विंग्स, तीनों भाग इसमें पूरी तरह से हिस्सा लेंगे। हमारे साथ हमारे साथ जनरल bipin rawat के घर से अमित पांडे जुड़ रहे हैं, सीडीएस रावत के घर से ही चंदन जजवाड़े भी जुड़ रहे हैं और रक्षा विशेषज्ञ लेफ्टिनेंट जनरल संजय कुलकर्णी जी भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। मैं सबसे पहले अमित पांडे के पास जाना चाहूंगा। अमित, एक के बाद एक सभी लोगों, सभी बड़े-बड़े वरिष्ठ नेता और अधिकारी वहां।